नमस्कार मैं अमेत आपका स्वागत करता हूँ आज आपको बताओंगा प्रधान मंत्रिया जो जन्धन योजना है उसको आप कैसे ले सकते हैं कैसे यानि कि स्टेप बाइ स्टेप उस चीज को यानि कि कैसे वो काम करती है कैसे क्या उसका फाइदा आप उठा सकते हैं तो जन धन खाता धारकों को अब रोजगार करने के लिए बिना ब्याच के भी कर्ज मिलेगा जैसे कि हिंदुस्तान में छोटा वैपार करने के लिए भारत सरकार जो ये आपको कर्ज दे रही है ये कर्ज की उपड़ी सीमा 5000 रुपए होगी बशर्ते शर्त ये होगी कि जैसे आपका खाता है तो खाता मिंटेन हो जैसे कि आप पैसा निकालते जमा करते हो ये एक आसान सा तरीका है कहीं पे भी आप जाएंगे लोन के लिए या किसी भी आप कारे कोई भी करेंगे तो इसके लिए बैंक का मिंटेनेंस बहुत जरूरी होता है कि आप बैंक का जो खाता आपका है उससे आवा गमन रखिए पैसा निकालिए कम और जमा जादा करिए बिना ब्याच कर जिस सिर्फ 24 घंटे के लिए होगा ये जानकारी वित्यमंत्राले में बैंकिंग डिवीजन के वरिष्ट अधिकारी ने दी है PMJDY प्रदान मंत्री जंधन योजना के तहत खाता खुलवाने वाले गरीब एवं असाहाए लोगों को अब कोई रोजगार या धंदा करने के लिए बिना ब्याच के भी लोन मिलेगा इसके लिए लोन की उपरी सीमा 5000 रुपए रखी गई है शर्त जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि ट्रैक रिकॉर्ड को जो आपका बैंक स्टेडमेंट है जो आपका शो करता है तो वो आपको सही रखना होगा अच्छा याने की खास होना चाहिए कि मंतली आप उस इसके अंदर डेबिट कर रहे हो और कम आपका क्रेडिट हो तो हाला कि बिना ब्याज का लोन सिर्फ 24 घंटे के लिए ही होगा मतलब अगर सुबह 11 बजे लोन लें और अगले दिन 11 बजे तक वापस कर दें तो बैंक कोई ब्याज नहीं लेगा इस समय प्रदान मंत्री 85,64 करोड रुपए जमा है केंदरी वित्य मंत्राले में बैंकिंग डिवीजन के एक वरिष्ट अधिकारी ने बताया कि प्रदान मंत्री जंधन योजना के तहट जो बहतर ट्रैक रिकॉर्ड वाले खाते दार हैं उनके खाते में यदी पैसा नहीं है और उन्हें किसी काम क रखे ओवर्ड्राफ्ट की सुविधा का प्रावधान है अब इस सुविधा को और बहतर किया गया है अब यदि कोई खाते दार 5000 रुपए का ओवर्ड्राफ्ट लेता है और 24 घंटे के अंदर वापस कर देता है तो उससे एक पैसा भी ब्याज नहीं लिया जाएगा लेकि तो उनसे नियम अनुसार ब्याज लिया जाएगा 2015 में आई थी जंधन योजना जो प्रधान मंतरी नरेन मोदी ने 15 अगस 2014 को लाल किले पर दिये अपने पहले भाशन में इस योजना की घोशना की थी बाद में ये योजना की शुरुवात कर दी गई उस समय तो देज भर म बैंकों में अभियान चला कर जंधन योजना के तहत खाते खुले गए थे 31 करोड से भी ज्यादा खाते खुले हैं 23 अप्रेल 2018 तक देश भर में प्रधान मंतरी जंधन योजना में 31.48 करोड खाते खुल चुके थे इनमें 80,000 करोड रुपए से भी अधिक राशी जमा है इन्हें पैसे जमा करने या निकालने में कोई दिक्कत नहीं है इसके लिए 1.26 लाग बैंग मित्र की सेवा ली जा रही है खाते में जमा राशी शूनने हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है और यदि कुछ जमा राशी हो तो उस पर ब्याज भी दिया जाता है परिवार के एक सदस्य को मिलेगी यह सुविधा अधिकारी का कहना है कि यह विचार कच्चा रोजगार करने वाले लोगों को ध्यान में रखकर लिया गया है कोई पकोड़ा बेचने वाला बैंक से सुवा में पाच हजार रुपए का लोन लेकर बेसन प्याज तेल आदी खरीता है और पकोड़ों की बिक्री कर शाम में उसे वापस कर देता है तो उससे कोई ब्याज नहीं लिया जाएगा इसी तरह कोई दुपएर बाद बैंक से पैसा लेकर शाम में सबजी की ठेली लगाता है और उसे बेच कर अगले दिन सुबा बैंक के पैसे वापस कर देता है तो उसे ब्याज नहीं देना होगा यह सुविदा एक परिवार के किसी भी एक व्यक्ति को मिल सकती है और महिला को ओवरड्राफ्ट देने में प्रात्मिक्ता दी जाएगी तो यह था हमारा प्रधान मंत्री जंधन योजना का वीडियो यह आपको कैसा लगा यह हमें कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलिएगा और अगर आपने अभी तक के सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसे वीडियो आपको हम दिखाते रहेंगे इसी के साथ महमित आपसे अजाज़त चाहता हूँ धन्यवाद यह बलकुल फ्री है सब्सक्राइब करिए हमारे एस्टी न्यूस चैनल को और दबाएए इस घंडे को ताकि आपको मिलती रहे हमारी ताजी खबरे